हेलो दोस्तों, हिंदी मिरर पर फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपके लिए निबंध से संबंधित संपूर्ण आपका नोट्स लेकर आए हैं, जिसमें आपको निबंध की परिभाषा, निबंध का अर्थ, निबंध के प्रकार, साथ में निबंध के कितने तत्व होते हैं, साथ में आपको पूरे किस तरह से कि क्वेश्चंस आपके किस तरह से बनते हैं, एग्ज़ाम में शॉर्ट कैसे निकलेगा, लॉन्ग कैसे निकलेगा और आपके एग्ज़ाम में निबंध कितना इम्पोर्टेंट है, ये सब चीज़ आपको इस वीडियो में समझाई जाएगी। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि आपका जो अगर शॉर्ट क्वेश्चन बनता है तो पहले आपका जो शॉर्ट क्वेश्चन बनता है वह बनता है कि निबंध किसे कहते हैं, निबंध की परिभाषा सहित सब बताइए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम आपके लिए निबंध का अर्थ लेकर आए हैं, उसके बाद निबंध की परिभाषाएँ हैं और फिर उसके बाद निबंध के प्रकार हैं। निबंध के प्रकार भी काफ़ी लेंदी क्वेश्चंस में बन जाता है, साथ में निबंध की परिभाषा भी आ जाती है, लेकिन फ़िलहाल हम चलेंगे शॉर्ट क्वेश्चन की तरफ आपके कि किस तरह से निबंध में से आपके क्वेश्चंस बनता है। तो इन्होंने कहा है निबंध शब्द निधन बंध से बना है, यानी कि नी प्लस बंध से बना है, जिसका अर्थ है अच्छी तरह से बंधा हुआ। तो इनकी जो है भाषा विषय के अनुकूल होती है। निबंध की शक्ति है अच्छी भाषा, ठीक है। निबंध की जो शक्ति होती है वह अच्छी भाषा होती है। भाषा के अच्छे प्रयोग द्वारा ही भावों को, विचारों को, अनुभव को आप प्रभावशाली ढंग से, यहाँ पर ढंग लिखा ढंग है, ढंग से व्यक्त किया जा सकता है। तो अगर आपकी भाषा बहुत मजबूत है और भाषा पर अच्छी पकड़ है तो आप भी एक अच्छा निबंध लिख सकते हैं। जो आपके भाव हैं या फिर आपके अंदर कोई विचार उत्पन्न हुआ है या आपका कोई अनुभव है, उसको लेकर आप एक निबंध लिख सकते हैं। अगर भाषा पर आपकी पकड़ अच्छी है तभी आप अच्छी लिख सकते हैं निबंध। और निबंध का अर्थ आपको मैंने बता ही दिया है कि जिसका अर्थ है अच्छी तरह से बंधा हुआ। अब आते हैं निबंध की परिभाषा पर। तो निबंध की जो परिभाषा है उसको हमें देखना है। अलग-अलग लेखकों ने, अलग-अलग साहित्यकारों ने अपने हिसाब से दी है। चलिए देखते हैं बाबू गुलाब राय ने निबंध की परिभाषा के लिए क्या कहा है। इन्होंने कहा है निबंध उस गद्य रचना को कहते हैं जिसमें एक सीमित आकार के भीतर किसी विषय का वर्णन या प्रतिपादन एक विशेष निजीपन, स्वच्छंदता, सौष्ठव, सजीवता, आवश्यक संगति और संबद्धता का साथ किया गया है, तो वही निबंध कहलाता है। तो ये तो हो गई बाबू गुलाब राय से संबंधित। अब है आचार्य शुक्ल के अनुसार। आचार्य शुक्ल यानी कि रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार बहुत ही इजी इनकी डेफिनेशन है और बहुत ही अच्छी दी है इन्होंने। इन्होंने कहा है यदि गद्य कवियों की कसौटी है तो निबंध गद्य की, ठीक है। तो इन्होंने कहा है कि गद्य कवियों की कसौटी है और निबंध गद्य की कसौटी है। तो ये निबंध की इन्होंने बहुत ही अच्छी परिभाषा और बहुत ईजी है आपके लिए, इसको तैयार कर लीजिए।
पंडित श्याम सुंदर दास जी ने कहा है, निबंध वह लेख है जिसमें किसी गहन विषय पर विस्तार पूर्वक और पांडित्यपूर्ण ढंग से विचार किया गया हो। अब मैंने भी आपको बताया था, आपका कोई विचार भी हो सकता है, अनुभव भी हो सकता है, तो इस पर आप अपनी भाषा की पकड़ से अच्छा एक निबंध लिख सकते हैं। तो यही उन्होंने कहा है कि जिसमें किसी गहन विषय पर विस्तारपूर्वक अपने बिल्कुल डिटेल में उस चीज़ के बारे में बताया है और पांडित्यपूर्ण ढंग यानी कि आपको उसके बारे में पूरी तरह से ज्ञान हो, भाषा से संबंधित। फिर है आचार्य शुक्ल ने दोबारा से कहा है कि यदि गद्य कवियों या लेखकों कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है। भाषा की पूर्ण शक्ति का विकास निबंध में ही सबसे अधिक संभव होता है। इस प्रकार निबंध किसी विषय पर विचार प्रकट करने की कला है। तो इस प्रकार से तीन परिभाषाएँ आपके सामने हैं, इसको आप तैयार कर सकते हैं। आगे आते हैं निबंध के प्रकार पर। निबंध के प्रकार चार होते हैं, वर्णात्मक, विवर्णात्मक, भावात्मक और साहित्यिक या आलोचनात्मक निबंध। तो वर्णात्मक निबंध में मैं इसको पूरा नहीं पढ़ूँगी, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। वर्णात्मक निबंध में एक आपको एक लाइन में बता देती हूँ क्या होता है। इसमें क्या होता है कि इस इन निबंधों में निरूपण अथवा व्याख्या की प्रधानता होती है। वर्णात्मक का मतलब समझ रहे हो, वर्णन करना। आपने कोई टॉपिक लिया, कोई दृश्य लिया, कोई घटना लिया, स्थल के बारे में आप क्या कर रहे हो, वर्णन कर रहे हो, वहाँ के आकर्षक वर्णन बता रहे हो, क्या क्या वहाँ पर है। अब जैसे सपोज करो आपने ताजमहल देखा, तो आपने वहाँ पर अपनी यात्रा के वहाँ पर क्या दृश्य देखे, शहर कैसा है, इस चीज़ का आप सब बातों का वहाँ पर वर्णन कर रहे हो। तो इस प्रकार से वर्णात्मक निबंध होता है। अब आते हैं विवर्णात्मक निबंध। अब इन दोनों में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है। विवरण देना, किसी बात के बारे में बताना, वर्णन विवरण थोड़ा सा डिफरेंस है, ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी है। देख लीजिए विवरण क्या होता है। विवरणात्मक निबंध में कल्पना एवं अनुभव की प्रधानता होती है। ठीक है, तो वहाँ पर तो आपने देखा, यहाँ पर आप कल्पना के हिसाब से, अनुभव के हिसाब से आप विवरण दे रहे हो, किसी कथा का या किसी घटना का आप विवरण दे रहे हो। यहाँ पर घटना, कथा हो गई, इतिहास हो गया, उसके बारे में आप बता रहे हो, वह विवरण विवरण होता है। ठीक है, अब आते हैं भावात्मक। भावात्मक निबंध क्या होता है? साम, इसके नाम से ही पता चल रहा है, ये भावना से जुड़ा हुआ है, यानी कि मनोवेग से आपके जो मन के वेग होते हैं, आपकी जो अनुभूति है, जो आपने अनुभव किया है, जिसमें आपका ममता, प्रेम, करुणा, इसके आधार पर आप निबंध लिख सकते हैं, तो इसको कहते हैं भावात्मक निबंध। अब आते हैं साहित्यिक या आलोचनात्मक निबंध। साहित्यिक आलोचनात्मक निबंध किस प्रकार के होते हैं, इसको थोड़ा अच्छे से समझ लीजिए। इसमें क्या कहा है, किसी साहित्यकार साहित्यिक विधा, विधा में कई बार बता चुकी हूँ, साहित्यिक प्रवृत्ति लिखा गया निबंध साहित्यिक या आलोचनात्मक निबंध कहलाता है। जैसे मुंशी प्रेमचंद जी, और तुलसीदास जी इनके छायावाद, हिंदी साहित्य का स्वर्ण आदि इसमें ललित निबंध भी आते हैं। इनकी भाषा काव्यात्मक और रसात्मक होती है। ऐसे निबंध शोध पत्र के रूप में अधिक लिखे जाते हैं। जैसे जर्नल लिखते हैं, आर्टिकल लिखते हैं तो उसमें ये ज़्यादा लिखे जाते हैं साहित्यिक या आलोचनात्मक निबंध। तो ये आपके लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन ये तीन तो आपके लिए बहुत ही वर्णात्मक, विवरणात्मक और भावात्मक निबंध। अब अच्छे निबंध की क्या विशेषताएँ हैं, इसको आप पढ़ लीजिए। क्या क्या होना चाहिए, भाषा अच्छी होनी चाहिए, भाषा में कसावट होनी चाहिए, भली भांति बंधा हुआ हो, विचार बिखरे हुए ना हो, एक श्रृंखला में हो, निबंध में बदलती हुई विषय सामग्री के अनुसार पैराग्राफ बदला जाए, तो ये सब इसकी विशेषताएँ होती हैं। फिर आते हैं निबंध के अंग पर। क्या होते हैं निबंध के अंग? जब आप अंग का क्या मतलब होता है, आपका बॉडी स्ट्रक्चर है, अंगों से बना है। ऐसे ही जब आप कोई काम करते हो उसमें भी अलग अलग अंग होते हैं, तभी वो तैयार होता है। ऐसे ही जब आप निबंध का एक बॉडी स्ट्रक्चर तैयार करेंगे तो उसमें सबसे पहले आप शीर्षक लेंगे, फिर प्रस्तावना लेंगे, फिर विस्तार लेंगे, फिर लास्ट में उपसंहार लेंगे। तो इस प्रकार से इसके ये अंग हो जाते हैं। अब आते हैं आपके निबंध का प्रारूप किस प्रकार से होता है। निबंध के प्रारूप में सबसे पहले हम क्या लेते हैं, परिचय लेते हैं, उसके बाद मध्य भाग लेते हैं, उसके बाद लास्ट में उपसंहार या निष्कर्ष लेते हैं। तो इस आधार पर अगर आप निबंध लिखेंगे तो आपका निबंध बहुत अच्छा जाएगा। तो आपको देख लीजिए यहाँ पर निबंध के तत्व थे, निबंध के प्रारूप, परिचय देना है, मध्य भाग देना है, उसके बाद उपसंहार या निष्कर्ष। और यहाँ पर आपको दिया गया है कि निबंध लिखते समय ये तो आपके लिए इतना महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। तो आपको इसमें से कितने टॉपिक करने हैं, एक तो निबंध का अर्थ, निबंध की परिभाषा, फिर निबंध के आपके प्रकार, फिर निबंध के अंग, ठीक है, तो और निबंध की विशेषताएं। यही टॉपिक आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और यहीं से आपके शॉर्ट क्वेश्चन बनेंगे, यहीं से आपका लेंदी क्वेश्चन भी बनेगा। वीडियो पसंद आई है तो एक छोटा सा लाइक तो बनता है, कर दीजिए, क्योंकि आप लाइक करते हैं तभी हमें लगता है कि वीडियो पसंद हो रही है और आपके लिए बेनिफिशियल है, ठीक है। तो एक लाइक तो बनता है अगर बेनिफिशियल है, और साथ में अगर हिंदी मिरर से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन हिट कर लीजिए, क्योंकि जब आप हमसे जुड़ते हैं तभी आपको नई वीडियो के नोटिफिकेशन मिल पाते हैं। और ऐसे ही क्वेरी सेंड करते रहिए, आती रहती हैं तो अच्छा लगता है और हमें भी लगता है कि वर्क हो रहा है। और हम आप तक कुछ वीडियोस तो हम आपके लिए खुद से लेकर आते हैं और कुछ वीडियो हम तब लेकर आते हैं जब आपकी क्वेरी आती है कमेंट बॉक्स में, तो उसके हिसाब से मैं वीडियो बनाती हूँ, ठीक है। बाकी जो मुझे अच्छा लगता है मैं आप तक कंटेंट पहुँचाती हूँ जो आपके लिए यूज़फुल होता है। ख़ासतौर से मेरा जो मोटो रहता है स्टूडेंट्स तक, तो एग्जामिनेशन के जो फॉर्म आपके निकलते हैं, आपका रिजल्ट आउट होता है या फिर कोई भी कंपटीशन निकल रही है फॉर्म, तो वो मैं आप तक पहुंचाती हूँ, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट तक नहीं पहुंच पाते हैं कोई भी एग्जामिनेशन फॉर्म की इन्फॉर्मेशन या फिर कोई कंपटीशन फॉर्म निकल रहा है उसकी इन्फॉर्मेशन तो आप तक उसका मोटो मेरा ज़्यादा रहता है। बाकी आपकी क्वेरीज आती हैं तो ज़रूर पूरी की जाती है और नोट्स भी मैं समय समय पर प्रोवाइड कराती रहती हूँ। तो ये वाला जो मैं टॉपिक लेकर आई थी, ये BA के साथ साथ आपके BCom के जो स्टूडेंट हैं H N B H N B के, उनके लिए भी बेनिफिशियल होने वाली है वीडियो। तो इसको पूरा आप ज़रूर देख लीजिएगा क्योंकि इसमें से नोट्स आपको बनाने हैं। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ और अपना प्यार और साथ ऐसे ही बना के रखिए।